हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। बरसात का मौसम चल रहा है और इसमें इस समय कई जगह लगातार बरसात हो रही है और बरसात की अधिकता से कई पौधे खराब हो जाते हैं। तो आज मैं आपको 25 ऐसे पौधे dikha rahi hun जो बरसात के पानी से ख़राब हो सकते हैं। आप उन्हें बरसात के लगातार हो रही बारिश से बचा कर रखें तो ये पौधे सालों साल आपके गार्डन में बने रहेंगे। एक एक करके मैं सारे पौधे आपको दिखाऊंगी। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा। पहला पौधा जो मैं आपको दिखाने जा रही हूँ वह है नागचंपा का पौधा। नागचंपा एक परमानेंट प्लांट है। गर्मी और बरसात भर ये काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। इस समय इनका ग्रोथ पीरियड है, परंतु लगातार हो रही बारिश से इस पौधे को बचा कर रखना है। इसे हमेशा इसके जो ड्रेनेज है उसको check करते रहें। पानी गमले में बिल्कुल नहीं ठहरना चाहिए। अगर गमले में पानी ठहरा तो ये पौधा गल जाएगा, इसकी स्टेम गल जाती है, इसकी स्टेम अंदर से खोखली होती है और वो गलने लगती है और पौधा आपका ख़राब होकर सड़ जाएगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, गमले को check करते रहें, ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखें। ड्रेनेज कभी-कभी ड्रेनेज बंद हो जाते हैं तो बरसात में अगर आपने इसको रखा हुआ है तो इसका विशेष ध्यान रखें और इसकी कटिंग अभी लगा सकते हैं आप। दूसरा पौधा मैं आपको dikha rahi hun जेरेनियम। जेरेनियम भी एक पेरिनियल फ्लावरिंग प्लांट है। हमेशा ये लगातार ठंडे इलाकों में फ्लावरिंग करता रहता है। और मैं आपको ये जो पौधे dikha rahi hun ये इसे बरसात के पानी से बचा कर रखें, नहीं तो ये पौधा ख़राब हो जाएगा, गल जाएगा और ये पौधे बहुत जल्दी गल जाते हैं पानी की अधिकता से। ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखें, पानी लगातार हो रही बारिश में इस पौधे को ना रखें और इसकी कटिंग आप लगा सकते हैं, परंतु बरसात में इस पौधे को ना रखें, नहीं तो ये पौधा आपका ख़राब हो जाएगा। और अगर ये गल गया तो ये बहुत जल्दी सड़ जाते हैं, आप इनको बचा नहीं सकेंगे। तो इन्हें बरसात के पानी से बचा कर रखें। ये बहुत सेंसिटिव पौधे होते हैं और उत्तराखंड में तो ये ठंडे इलाकों का पौधा है, ये हमेशा फ्लावरिंग करते रहते हैं। दूसरा ये सेंसवेरिया स्नेक प्लांट, ये भी पानी की अधिकता से गल जाते हैं, ये पत्तियां गिर जाती हैं, तो इसको भी विशेष ध्यान रखें पानी से, अधिक पानी से। और इसका ड्रेनेज भी देखते रहें कि कहीं गमले में पानी तो स्टोर नहीं हो रहा है। अगर पानी स्टोर हो रहा है तो तुरंत उसे रिपोर्ट कर दें। ये देखिए एग्लोनिमा, एग्लोनिमा भी बहुत ही नाजुक पौधा है, इसे लगातार हो रही बारिश में ना रखें। अगर आपने रखा भी है तो हमें इसका ड्रेनेज check करते रहें। पान मिट्टी इतनी वेल ड्रेन होनी चाहिए, पानी बिल्कुल ना ठहरे। तो इसे भी लगातार हो रही बारिश से बचा कर रखेंगे तो ये पौधा हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा, नहीं तो ये बहुत जल्दी गल जाता है।
बरसात का पानी स्टोर करके आप इन पौधों को दे सकते हैं, जो इनकी ग्रोथ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। चाहे इसकी कोई भी वैरायटी हो, इसकी बहुत वैरायटियाँ होती हैं, सब के सब बहुत सेंसिटिव होती हैं तो आप इसे बरसात लगातार हो रही बारिश से बचा कर रखेंगे तो ये पौधा हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा। पानी गमले में बिल्कुल भी स्टोर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। इसकी ये वैरायटी भी देखिए, इसको आप मल्टीप्लाई ये पौधे होते रहते हैं, आप इनको अलग करके कई पौधे इस समय बना सकते हैं, रिपोर्ट भी इस समय कर सकते हैं अपने एग्लोनिमा को, परंतु आप बरसात में इस पौधे को ना रखें, खराब हो जाएगा आपका पौधा। देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है, इसकी वेरीगेटेड पत्तियाँ देखने में कितनी खूबसूरत हैं। अब मैं आपको dikha rahi hun क्लांचो। क्लांचो बारिश से ख़राब हो जाते हैं, पानी से इसकी स्टेम गल जाती है और आपका पौधा सड़ सकता है, गल सकता है, तो आप इसे बारिश से बचा कर रखें, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। अगर आपके रखने की जगह नहीं है तो आप मिट्टी इतनी वेल बनाएँ कि पानी बिल्कुल भी स्टोर ना हो, गमले में पानी पड़े और निकल जाए तो आपका पौधा सेफ रहेगा, अन्यथा आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो इसे हमें बचा कर रखना है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत पौधा है, सर्दियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता रहता है। देखिए अब मैं dikha rahi hun क्रॉसुला। क्रॉसुला भी पानी की अधिकता से मर जाता है, इसे बरसात में आप ना रखें, आप ऐसी जगह रखें जहां इसे हल्की सी रोज धूप मिलते रहे और इसे ब्राइट लाइट फुल चाहिए, तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है और इसे पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। इसकी पत्तियों में पानी स्टोर होता है और अगर पानी अगर अधिक होगा तो ये पत्तियां गिरा देता है और इसकी पत्तियां पतली सी हो जाती हैं और गिर जाती हैं, पूरा प्लांट ख़राब हो जाता है, गल जाता है, ये इस टाइम से गलने लगते हैं। तो इसे भी पानी की अधिकता से बचा कर रखना है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत पौधा है, आप इसे बचा कर रखें। अब मैं आपको दिखाने जा रही हूँ पॉइंसेटिया का प्लांट। पॉइंसेटिया भी इस समय बरसात में बहुत जल्दी गल जाती है, इसे बरसात के पानी से बचा कर रखें। बरसात का पानी की इसको कोई आवश्यकता नहीं होती है, आप इसे ना दें और इसे इसमें आप इस पौधे को ऐसी जगह रखें जहां इसमें बरसात का पानी ना पड़े। आप स्टोर पानी को इसमें डाल सकते हैं, परंतु लगातार बारिश में इस पौधे को रखेंगे तो ये गिर जाता है, सूख जाते हैं और इसके स्टेम बहुत जल्दी गल जाती है। बहुत जल्दी गलने वाला ये पौधा है, तो इसे बचा कर रखें। और सितंबर अक्टूबर में इसकी कटिंग आप लगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है और इस समय इसका ग्रोथ पीरियड होता है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है ये पौधा। ये फ्लोरोडोडेंड्रॉन का पौधा है, ये भी पानी की अधिकता से गल जाता है। ये ही प्लांट नीचे से मल्टीप्लाई करता है, परंतु ये पानी की अधिकता से ये पौधे बहुत जल्दी गल सकते हैं। तो इस समय आप इनको रिपोर्ट कर सकते हैं, परंतु पानी बरसात में ऐसे लगातार हो रही बारिश में नहीं रखें, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। ये काफ़ी महंगे पौधे होते हैं, आप इन्हें बरसात के पानी से बचा कर रखें। देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है, ये एक इंडोर प्लांट है। अब मैं आपको जो दिखाने जा रही हूँ, ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाला ये हाइब्रिड सदाबहार का पौधा है और इसे आप पानी की अगर एक दिन की बरसात में ये पौधा रह गया तो ये बहुत जल्दी गल जाता है, बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं ये पौधे। तो इसे बरसात के पानी से बचा कर रखें। और ये सेमी शेडेड प्लांट नहीं है, ये सन लविंग प्लांट है, परंतु बरसात के पानी के अधिकता से ये पौधे बहुत जल्दी गल जाते हैं, सड़ जाते हैं। अब मैं आपको जो पौधा dikha rahi hun यह है ये पेपरोमिया। इसकी वेरीगेटेड पत्तियों वाला है, ये भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, गल जाता है और इसमें पानी बिल्कुल कम चाहिए। इसकी पत्तियाँ जो ये काफ़ी मोटी होती हैं, इसमें पानी स्टोर रहता है, तो इसे पानी में बरसात में आप बिल्कुल ना रखें, आप इसे ब्राइट लाइट में रखें, हल्की छनका धूप मिले इसे, ब्राइट लाइट में फुल चाहिए तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है और पानी की अधिकता से ये पौधा मर जाता है। देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको dikha rahi hun, ये देखिए डिफन बेचिया की दूसरी वैरायटी है ये। एक ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती है, इसकी कई वैरायटियाँ होती हैं। तो ये भी पानी की अधिकता से इस टाइम गल जाती हैं इनकी और ये नीचे से ही प्लांट गल कर गिरने लगते हैं क्योंकि इसकी स्टेम में ही पानी काफ़ी स्टोर रहता है। इसको ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है, तो लगातार हो रही बारिश से इसे बचा कर रखें और इसका ड्रेनेज check करते रहें। अब मैं dikha rahi hun आपको जेट प्लांट। जेट प्लांट भी एक इस समय इस, इसका ग्रोथ पीरियड है और इस समय बहुत अच्छी ग्रोथ करता है, परंतु पानी की अधिकता से यह पौधा ख़राब हो जाता है। अगर आपके गमले में पानी ठहर गया और लगातार इसके ऊपर पानी गिर रहा है तो ये पौधा गल सकता है आपका और गल कर गिर सकता है। तो इसका विशेष ध्यान रखें, बार बार check करते रहें कि आपके पौधे में पानी तो नहीं ठहर रहा है। अगर आपके पौधे में पानी ठहरेगा तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा, सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो इसको समय समय पर आप check करते रहें, पानी बिल्कुल भी गमले में नहीं ठहरना चाहिए। अब मैं आपको dikha rahi hun जीजी प्लांट। जीजी प्लांट भी बहुत सेंसिटिव पौधा है, इसमें पानी की आवश्यकता नहीं है। अगर इसको आप 10-15 दिन भी पानी नहीं देंगे तो ये पौधा चल जाएगा, परंतु पानी की एक दिन की पानी की अधिकता से भी पौधा गल सकता है, मर सकता है। तो क्योंकि इसके जो नीचे ज-, इसकी जड़ें होती हैं उसमें बल्ब से होते हैं, बल्ब होते हैं और वो, वो गलने लगते हैं, तो वो बहुत जल्दी गल जाते हैं, उसमें पानी स्टोर रहता है। तो आप इस पौधे को भी बरसात के पानी से बचा कर रखें और इसे बरसात में बिल्कुल ना रखें, ये पौधा आपका ख़राब हो जाएगा, गल जाएगा। और ये काफ़ी महंगा पौधा होता है। ये एयर प्यूरीफाई एक इंडोर प्लांट है, इसे बचा कर रखें। अब डिफन वेचिया की ये दूसरी वैरायटी है।
और इस समय आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं, बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। स्टेम कटिंग से इसकी कटिंग लगती है, एक ही स्टेम से कई प्लांट बना सकते हैं, इसे भी आप बचा कर रखें। ये है फिलोडेंड्रॉन की दूसरी वैरायटी और ये भी पानी की अधिकता से बहुत जल्दी गल जाती है। इसकी स्टेम बहुत नाजुक होती है और इसे भी आप पानी की अधिकता से बचा कर रखें। मिट्टी इतनी वेल ड्रेन होनी चाहिए कि पानी बिल्कुल भी गमले में न ठहरे, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। यह है क्रोटॉन। क्रोटॉन भी पानी की अधिकता से मर जाते हैं, पत्तियाँ गिरा देते हैं और बहुत जल्दी ये पौधा खाली सा हो जाता है। तो आप क्रोटॉन के पौधे को भी चेक करते रहें, आपके क्रोटॉन के पौधे में पानी नहीं ठहरना चाहिए। अगर आपके पौधों में पानी ठहरा तो ये लगातार हो रही बारिश से ये ख़राब हो सकते हैं। एक दो दिन की बारिश से नहीं, अगर इसमें पानी स्टोर हो रहा है तो ये ख़राब हो सकते हैं, पत्तियाँ गिरा सकते हैं और ये पौधा आपका खाली हो सकता है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। इस समय लगातार बारिश हो रही है हमारे वहाँ, तो इस समय पौधों को बचाना मुश्किल हो रहा है बारिश से। तो ये देखिए, इस समय भी बारिश थी, अभी बारिश बंद हुई तो मैं आपको dikha rahi hun। मेरे पौधे ये हैं, मैंने देखिए गमले में बिल्कुल भी पानी नहीं ठहरा है, फिर भी हर रोज़ चेक करते हैं कहीं गमले में पानी स्टोर तो नहीं हो गया। कभी-कभी ऐसा होता है कि ड्रेनेज इसके बंद हो जाते हैं और फिर ड्रेनेज को खोलना पड़ता है, उसे निकाल कर फिर साफ़ करके फिर से आपको पौधे को ठीक करना पड़ेगा, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। तो ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखना होगा इस समय बरसात में। अब मैं ये देखिए फॉक्सटेल फार्म दिखा रही, फॉक्सटेल dikha rahi hun आपको, और ये फर्न की वैरायटी है। और ये देखिए, ये भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती है और इस समय इसका ग्रोथ पीरियड होता है, इस समय बहुत तेज़ी से बढ़ती है। और परंतु इसमें पानी, इसमें छोटे-छोटे से ट्यूबर्स होते हैं, उसमें पानी स्टोर रहता है। अगर इसमें हम पानी ज़्यादा डाल देंगे तो ये ख़राब हो सकते हैं, तो इसका भी विशेष ध्यान रखें कि ड्रेनेज अच्छा होना चाहिए। ये देखिए, ये है बहुत खूबसूरत पौधा है और ये भी पानी की अधिकता से ख़राब हो जाता है, गलने लगता है। बहुत सुंदर है, इसे भी आप पानी की अधिकता से बचा कर रखें। बहुत वेरीगेटेड पत्तियों वाला यह पौधा कितना ज़्यादा खूबसूरत है। इस समय आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। ये अरेलिया का पौधा, अरेलिया भी इस समय आप इसे पानी की अधिकता से बचा कर रखें। इसको ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। ये इसको हल्की धूप हल्की छाँव दोनों ही चाहिए। तो इस पौधे को भी पानी, बरसात के पानी से लगातार हो रही बारिश से आप इसे बचा कर रखें। मिट्टी का विशेष ध्यान रखें, ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखें, तो ये प्लांट गलेगा नहीं, ख़राब नहीं होगा, नहीं तो आपका पौधा ये ख़राब हो सकता है। बहुत सेंसिटिव पौधा है, ये मर सकता है। तो इसको ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाला ये पौधा बहुत जल्दी गल जाता है। देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है।
ये देखिए वेंडिंग जू पिंक कलर के पत्तियों वाली। ये इसकी जो दूसरी वैरायटी होती है वो काफ़ी हार्डी होती है, ये बहुत नाजुक होती है। ये पानी की अधिकता से एकदम गल जाती है, बहुत बहुत नाजुक पौधा है, बहुत जल्दी गल जाता है। और इसे मैंने ऐसी जगह पर रखा है कि पानी की एक बूंद भी इस पर नहीं आती है, तो आप इसे लगा सकते हैं। इसकी कटिंग इस समय लगा सकते हैं। कटिंग को भी आप बरसात में ना रखें, नहीं तो आपकी कटिंग ख़राब हो जाएगी। और ये बहुत आसानी से कटिंग से लग जाती है। देखिए ये मार्बल प्लांट है, मेरा मनी प्लांट, और ये भी पानी की अधिकता से बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। हल्की धूप भी तेज़ हो जाती है तो ये जलने लगती हैं इसकी पत्तियाँ। बहुत सेंसिटिव पौधा है, तो इसे भी लगातार बरसात में आप ना रखें, ख़राब हो सकता है ये पौधा भी। बरसात का पानी स्टोर कर लें और इसमें डाल दें तो बहुत अच्छी ग्रोथ होगी, परंतु लगातार बारिश में ये पौधा ख़राब हो जा रहा है, गल जा रही हैं इसकी पत्तियाँ भी। बहुत सुंदर पौधा है ये भी। अब मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ये पर्सनल का पौधा। ये फ्लावरिंग प्लांट है, ये भी पानी की अधिकता से बहुत जल्दी गल जाते हैं, परंतु फ्लावरिंग भी ये गर्मी और बरसात में ही करते हैं। सर्दियों में भी फ्लावरिंग करते हैं पर कम करते हैं, इस समय बहुत ज़्यादा करते हैं। परंतु पानी गमले में स्टोर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। और इसे लगातार हो, हो रही बारिश से बचा के रखना है। इसमें फंगस बहुत तेज़ी से लगती है और आपका पौधा बिल्कुल खाली सा हो जाएगा, पत्तियां गिरा देगा और सूख जाएगा, एकदम गल जाते हैं ये पौधे। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है ये पौधा। दोस्तों, अगर मैंने मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। देखिए कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं। मैंने इन्हें हैंगिंग बास्केट में लगाया हुआ है। Thank you.